Hello students, welcome to Class Desk. काफी सारे स्टूडेंट्स का एक कमेंट था, सर जो CUET से टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है उनके ऊपर एक एक करके डिटेल वीडियो बना दो ताकि हमें ये पता चल पाए कि भाई कॉलेज में क्या क्राइटेरिया है, किस तरह के बेस्ट Courses हैं एंड हमें वो यूनिवर्सिटी एम करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीटली डिस्कस करेंगे BHU के बारे में, Banaras Hindu University जो एक काफी बड़ी यूनिवर्सिटी है एंड इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कौन-कौन से Courses हैं एंड किस तरह से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। कंप्लीट डिस्कशन आपके साथ रहने वाला है। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो भाई पहले इसको जाना जाता था सेंट्रल हिंदू कॉलेज के नाम से। 1916 में ये यूनिवर्सिटी स्टार्ट हुई थी, पंडित मदन मोहन मालवीय ने स्टार्ट की थी एंड इस पूरी यूनिवर्सिटी में 6 मेजर इंस्टीट्यूट्स है, the institute of technology, then institute of science, institute of agriculture sciences, institute of medical sciences, then institute of environmental and sustainable development and then institute of management studies. तो अगर मैं टोटल बात करूं तो आपके सामने 15,000 स्टूडेंट्स है, 1700 से प्लस टीचर्स हैं एंड 8,000 नॉन टीचिंग स्टाफ है। तो एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है जहां पे भाई काफी सारे बच्चों का ड्रीम होता है कि मुझे यहाँ पे पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल फैसिलिटीज ऑफर होती है। अगर आप यहाँ देखोगे arts, agriculture sciences, social science, modern medicine, dental science, Ayurveda, commerce, management, then education, law, performing arts, science, visual arts, तो बहुत सारे ऐसे Courses हैं जहां पे स्टूडेंट्स जा सकते हैं। एंड यहाँ पे Selection process क्या है एक एक करके आपको बताता हूं। अगर मान लो मैं बात करूं बीए ऑनर्स की और कोर्स कौन सा होगा, BA honours in social science, तो यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन है CUET के थ्रू वो कैसे होगा, आपको एक लैंग्वेज टेस्ट देना होगा हिंदी और इंग्लिश, एंड then आपको सेक्शन 3 देना होगा general test for the admission in BHU। इसके बाद अगर आप लॉ में जाना चाहते हो बी एल एल बी, तो यहाँ पे भी आपको एक लैंग्वेज टेस्ट देना होगा हिंदी और इंग्लिश, देन आपको सेक्शन 2 लीगल स्टडीज का देना होगा एंड then section 3 आपको यहाँ पे General Test देना होगा। अगर आप बीएससी ऑनर्स करना चाहते हो Mathematics या Biology में तो आपका सेक्शन 2 होगा Physics Chemistry Maths, then यहाँ पे भी Physics Chemistry Biology हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप यहाँ पे Courses देखोगे तो मेन मेन Courses आपके साथ डिस्कस करता हूँ। बीटेक की अगर हम लोग बात करें तो भाई बीटेक इन फूड टेक्नोलॉजी या डेयरी टेक्नोलॉजी करना है तो यहाँ पे Chemistry, Mathematics और Physics होना चाहिए आपके सेक्शन 2 में, तब आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। देन अगर आपको बैचलर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स में जाना है जिसमें आपके काफी सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स है, देन Dance फॉर्म्स है, तो वहां पे आपको परफॉर्मिंग आर्ट्स का पेपर देना पड़ेगा। देन अगर मैं इसके बाद बात करूं, आप बीकॉम ऑनर्स करना चाहते हो, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट का ये एक ड्रीम कोर्स होता है, तो अगर आपको बीकॉम ऑनर्स करना है, BCom honours financial market management करना है, तो भाई आपको यहाँ सेक्शन 2 में Accountancy और Business Studies चाहिए होगा एंड आपको General Test देना पड़ेगा। उसके बाद अगर आप बी ऑनर्स इन आर्ट्स करना चाहते हो तो language test and General Test आपको अपियर करना होगा। एंड उसके बाद अगर आप वोकेशनल प्रोग्राम्स करना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको जो Selection process उसमें Accountancy, Business Studies and then General Test. तो हर एक कोर्स के लिए आप देख सकते हो एक डिफरेंट आपका प्रोग्राम। और इसीलिए मैं बार-बार आपसे मल्टीपल वीडियोस में बोलता था कि आप भाई लैंग्वेज टेस्ट भी दे दो, General Test भी दे दो, डोमेन भी दे दो, ताकि आप मैक्सिमम यूनिवर्सिटी में अप्लाई यहाँ पे कर पाओ। ठीक है, इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो अगर आपको फैकल्टी ऑफ कॉमर्स में जाना है, कॉमर्स के Courses अगर आप जाना चाहते हो तो जो इनका जनरल कोर्स है वो है बीकॉम ऑनर्स का कोर्स, और एक इनका स्पेशल कोर्स भी है BCom honours in financial market management. यहाँ पे जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो है ten plus two with fifty percent marks. And then मैंने आपको बता ही दिया जो आपको डोमेन सब्जेक्ट चाहिए वो किस तरह से रहने वाले हैं। सिमिलरली फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में अगर आप जाना चाहते हो बीए ऑनर्स में तो टेन प्लस टू करना है विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स। एंड यहाँ पे इको, Mathematics, स्टैटिस्टिक्स आपके सब्जेक्ट्स होने चाहिए इनमें से, एंड Mathematics आपका एक सब्जेक्ट होना चाहिए हाई स्कूल पे। उसके बाद only such student who have studied Economics, Mathematics and statistics as a combination in first to fourth semester will be allowed for BA honors. Then similarly अगर हम फैकल्टी ऑफ साइंस की बात करें तो यहाँ पे भी आपको Physics मैथ्स चाहिए होता है, प्लस एक और सब्जेक्ट चाहिए होता है out of other subject. Then BSc in bio अगर आपको जाना है तो Physics, Chemistry एंड देन आपके सामने ऑप्शन है बायो रिलेटेड कुछ सब्जेक्ट, उनमें से आपको सब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। एंड अगर आपको हर एक प्रोग्राम का बहुत डिटेल्ड क्राइटेरिया देखना है तो ये लिंक है भाई, इस लिंक का मैं डिस्क्रिप्शन नीचे आपको दे दूंगा, आप वहां से भी क्लिक कर सकते हो। तो जो CUET के ऑफिशियल वेबसाइट है समर्थ वाली, वहां पे कंप्लीट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है BHU के लिए, तो आप वहां पे क्लिक करके हर एक कोर्स को डिटेल में चेकआउट यहाँ पे कर पाओगे। अगर मैं बात करूं सीट्स रिजर्वेशन की, तो क्योंकि सेंट्रल यूनिवर्सिटी है तो वही वाले रूल्स यहाँ पे भी एप्लीकेबल होते हैं। ओबीसी के लिए 27% सीट्स रिजर्व है, एससी के लिए 15%, एसटी के लिए 7.5%, ईडब्ल्यूएस के लिए 10%, पीडब्ल्यूडी के लिए 5%, ठीक है। एंड देन अगर हम बात करें कि जो BHU के स्पेशल यहाँ पे रिजर्वेशन पॉलिसी है, वहां पे BHU एम्प्लॉय वार्ड्स के लिए 15% seats, then paid seat, ICR, then sports की कुछ सीट्स होती है, फॉरेन नेशनल की कुछ सीट्स होती है, तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइडेड है। तो अगर आप CUET एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो एंड ऐसी टॉप यूनिवर्सिटी जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी, BHU में एडमिशन लेना चाहते हो तो CUET का हमारा कोर्स भी लॉन्च हो चुका है। CUET में लास्ट ईयर हमारे से बहुत सारे टॉपर्स रहे थे जिन्होंने 100 परसेंटाइल अचीव किया था एंड अपने ड्रीम कॉलेज में पहुंच पाए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Shiv Goyal 100 percentile, Ananya English and eco में 100, Syed Hussain English and eco में 100, then Suryansh Tiwari 100 percentile, then 100 eco में, देन इंग्लिश में 100 है, अकाउंट्स एंड Business Studies में 99 प्लस है, इको एंड मैथ्स में 99 प्लस है, इसी तरह से General Test में 99.4। तो इस तरह के रिजल्ट काफी सारे स्टूडेंट्स के आए हैं एंड अगर आप भी मेहनत करते हो तो आप भी भाई अचीव कर सकते हो। इसी के लिए हमारा जो क्लास डेस्क प्लेटफॉर्म है वहां पे CUET के लिए क्रैश कोर्स लॉन्च हो चुका है क्लास डेस्क डॉट इन पे एंड इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे आपको language course, General Test, combo course and then आपको ऑल यूजी मैनेजमेंट के Courses मिल जाते हैं। एंड अगर आपको सिर्फ टेस्ट सीरीज लेनी है तो उसमें भी आप एनरोल यहाँ पे कर पाओगे। एंड अगर आपको डेमो क्लासेस देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में कंप्लीट डेमो क्लासेस के लिंक है, जहां पे लैंग्वेज, जनरल, डोमेन हर एक चीज को बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक आपको पढ़ाया गया है, सिखाया गया है। एंड उन डेमो लेक्चर्स को आप पहले देखो, समझो। अगर आपको लगता है कि आपको समझ में आ रहा है तो उसके बाद आप हमारी वेबसाइट क्लास डेस्क डॉट इन पे जाके इन Courses में भी एनरोल कर सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। किसी और यूनिवर्सिटी के बारे में बहुत डिटेल में जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट कर देना, उसके ऊपर भी हम लोग वीडियोस बना देंगे। So all the very best, thank you so much and take care.